यह से अनुजी देख रहे हैं मसालो में भी आज कुछ एक हलकी सी नर्मी देखने को मिलिया कल के मुकाबले कल को हमने धनिये को 9100 पर ट्रेड करता देखा था आज देखरें 8900 पर ट्रेड कर रहा है आपको क्या लगता है क्या दनिये में यहां से एक बार फीर से 9000 के अपर का टार्गेट देखने को मिल पाएगा दुछ दनिये में मसालो में हमने एक अच्छा ट्रेंड देखा था आला कि धिवी ट्रेंड पॉजिव है महज एक profit booking हमने देखी है आज हमें चाहिए कि यहां पर जो यह profit booking है यह एक अच्छा मौका खरदारी करने के लिए हम दुबारा से उपर में नौ जाते आतों तक लेवल दनियों में देख सकते हैं और बाकी मसालों में भी जो recovery है वो continue रहेगी तो बहुत बीपागार आता है तो खरदारी हमारी recommendation है कि बाय का trade लिया जा सकता है अनु जी क्या यह तेजी जीरे में भी जारी रह सकते हैं कि हमने जीरे को 16,600 के वी उपर trade होता है और एक दो trading sessions में देखने हैं कि एकदम से 16,100 के levels देखने को मिल चुके हैं क्या जीरे यहां से थोड़ा और फिसलता हो नजर आ सकता है कि जीरे में लगता नहीं हमें कुछ गरावाट देखने को मिलेगी क्यों इसका trend positive है हम लगता है कि अगले महिने तक इसमें 17,100 के level देखने को मिलेंगे जीरे मसालों के अंदर हमने इस एक्सपोर्ट इमान काफी अच्छी देखी है अलाकि जीरा जी जो सोईंग है वो यहां पर चोड़ी कम रही है बुवाई भी कम रही है उससे काफी अच्छा असर रहेगा तो खरदारी की ही हमारी recommendation है भी जीरा में और हम अगता है कि उपर म कि आपको आने वाले महिने में लिए करन डिसंबर एक्सपारी पर बात करें तो 17-18 के लेवल देखी जा सकते हैं जी यह से मुझे बात करें अगर हल्दी की तो हल्दी को हमने कल 8000 के भी हाई लगाता देखा था आज देख रहे हैं कि 7600 पर ट्रेड कर रहा है आपको क्या लगता है कि हल्दी में एक बार फिर से 8000 या उसके उपर के भी लेवल देखने को मिल पाएंगे या फिर यहीं पर सिमेट कर रहा जाएगी बिल्कुल मुझे लगता है कि हल्दी के अंगर जो ट्रेंड है वो पॉजिटिव है और मुझे लगता है कि हांपर भी एक अच्छा सपोर्ट रहेगा तो उपर हम अच्छे लेवल आपर देखेंगे हम एक्सपर्ट कर रहे हैंगी आपको दिसंबर एक्सपाइरी तक ऊपर में आठे है 400 आठे है 500 तक के लेवल देखे जा सकते हैं तो यहां पर भी हमारी खरदारी की ही चला रही जी